अपने सब विलेज काउंसिल में जो हमारे सेकेट्रीज हैं जो देख रहे हैं गाउट में, क्या हो रहा है तुरुपुरा में उसके बारे मैं उसको जानकरी देना चाहता था, उसके बात करना चाहता था और एक बात मैं खेली सबको बोलना चाहता हूँ, पैसा से कोई किसी का दिल नहीं चीछ सकता है, और आज जो धुरूपुरा में हो रहा है, हमारे अत्ति प्रसा के साथ, कि पैसा दिखाकर हमारा जो इमोशन है, जो हमारा अधिकार है, उसको तोड़ने का खोशिश हो रहा है, तो मैं आज सब से बैठ कर बात करना चाहता हूँ, और उनको बोलना चाहता हूँ, कि अभी तक उन्होंने हमारा शांती और प्यार का वातावरन देखा था, लेकिन अगर उन्होंने हमारे इमोशन के साथ, हमारे अधिकार के साथ, हमारा भविश्य के साथ, हमारे तिप्रस का जो भविष्च है उसके साथ खेलने का कोशिश के तो तीप्रा तीप्रासा और अब हर काउ में हर गली में रास्ते में इनका कॉंटर करें। यह फाइट के जो हमारा फाइट है अधिकार का फाइट है, जो जमीन का फाइट है, जो लैंग्विच का, कॉग पॉरॉक का, स्क्रिप्ट का फाइट है, यह कोई पुलिटिकल पार्टी का फाइट नहीं है, भाज, यह लोग अपने बच्चे को इंग्लिश मीडियम स्कूल में भेजते हैं, लेकिन हमें बोला जाता है, कि कॉग पॉरॉक रोमन स्कूल में लिखा जाता है, मैं आपको चैलेंज करके बोल सकता हूँ, कि यह सब मंत्री, MLA, जो बीजेपी में बैठे हैं, उनका खुद का बच्चा इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ता है, लेकिन वो नहीं जाता है, कि हमारा त्रि देड़ा के, हमको विकारी बनाकर, हमको तोड़ के, यह लोग राज करेंग्यों, यह नहीं चलेगा, और मैं अपने विलेज काउंसेल को बोलना चाहता हूँ हमारे विलेश डेविल सेकूर्टरीज को बोलना चाहता हूँ, Journal Chairman's को, MDC's को बोलना चाहता हू, EM's को बोलना MLS को पोलना चाहता हूँ, अब टाइम आया है दिखाने के लिए कि हम लोग सेंकरागवी हैं, हम लोग रेडी हैं, और ये जो उस दिन मैंने BGB का स्टेट प्रेजडेंट का स्टेटमेंट देखा है, मंच में सुकला बैठा है, मंच में IPFT का सीनिय सीनिय लीडर्स बैठा है, और ये लोग बोलते हैं, तीप्रा लैन होबे ना, तीप्रा लैन होबे ना, एंसी दे बर्मा का सामने उनका हिम्मत होता ये बोलने के लिए, नहीं, मेवार कुमार जमातिया के सामने हिम्मत होता बोलने का, नहीं, लेकिन आज हिम्मत दिखाया है, क्योंकि हम लोग ने विलिज लेवल में यहां में यह आप हमारा बात नहीं मानता है अपना जो आपने वादा किया था तीप्राशा को उसको पूरा करो नहीं बोलता है नैशनल पार्टी ते इसे जाओ अंचुनिक पार्टी ते किच्छू हबे नहीं एलेक्शन के पहले तो अभी आपका चांस है दो आप नहीं देगा यह लोग हमको सेकंड क्लास सिटिसन बना के राएं और मैं जन जाती लीडर्स को भी बोलना चाहता हूं अगर तीप्रा लैंड मिलेगा ना तभी जिश्नु करता स्टी एम बन सकता है अगर तीप्रा लैंड मिलेगा ना तभी विद्यूत मिनिस्टर आज इस त्रुप्रा में आपको सेकंड क्लास बना के रखा गया है आपको सिर्फ सेकंड बेस बना के रखा जाएंगा नहीं मैं सबके लिए लेकिन आप अपना स्वार्त देकर अपना तीप्रासा को नीचे रख रहे हैं तो यह मेरा क्लेर स्टेट्मेंट है दिखाने दो पावर लेके आने दो बबागरा अकेला अपना कम्यूनिटी के लिए अपना जाती के लिए फाइट करेगा आज तक आपने मेरा अच्छा साइट देखा है धोका दिया है और धोका का जवाब आपको मिलेगा